Hey guys, welcome back to the channel The Bitcoin Burner तो यह वीडियो उने वाली है Ripple के XRP token के उपर एक विक अपडेट and overall market के उपर एक विक अपडेट दुनिया बर से XRP के लेटेट and crypto space के लेटेट जो भी news is निकल के आ रही है उन सब को मैं इस वीडियो में cover करने वालों काफी important news is निकल के आ रही है तो प्लीज गाइस वीडियो बहुत informative है वीडियो को बिल्कुल end तक देखें नीचे description में आपको telegram group का link मिल जाएगा उसको बिल्कुल join करना बिल्कुल भी मत भूलें और proper आपको एक सापी का support and distance area dollars में and Indian rupees में provide करवाने वाला हो कौन सा अच्छा buy zone बनता है proper information आपको इस वीडियो में provide करवाई जाएगी तो please guys वीडियो को बिल्कुल end तक देखें अब बात कर लेते हैं सबसे पहले bitcoin के बारे में bitcoin currently 47,488.86 पर trade करता हुआ नजर आ रहा है 3% से यहां पर bitcoin की जो price है वो हमें अपर देखने को मिल रही है फिलाल यहां पर crucial support level है वो 46,800 dollars के आसपास यहां पर बुल्स के लिए बना हुआ है वो hold करना बहुत जरूरी है और बुल्स यहां पर लगातार कोशिश करने के जो 50,000 का mark है उसको यहां पर चुआ जाए उसको यहां पर break करने के लगातार कोशिश है फिलाल जो proper bitcoin का TA वीडियो है वो हम आपको सुबह वाली वीडियो में provide कर वा चुके है bit torrent के साथ तो please guys इस वीडियो को देखने के बाद इस वीडियो को देखना बिलकुल मत भूलना प्रॉपर ग्राफ से आपको यहां पर समझाया गया market movement क्या हो सकती है तो अब बात कर लेते हैं हम XRP के बारे में XRP की जो current price चल रहे हो चल रहे है $1.29 0.18% से यहां पर प्राइस डाउन देखने को मिल रही है फिलाल इंडियन रुपीज में जो प्राइस चल रहे हो चल रहे है $95.48 पैसा जो प्रॉपर TA ग्राफ है वो हमने पर टेलिग्राम ग्रूप में शेर कर दिया आपके साथ जो लोग टेलिग्राम ग्रूप से नहीं जुड़े है link in description box below एक बार उसको देख लेते है currently जो resistance का सामना यहां पर XRP को करना पड़ा है वो करना पड़ा है $1.35 पे जिसको convert कर देता हूँ इंडियन रुपीज में आपके लिए वो बनता है जो की convert करके 108.40 पैसा बनता है और उसके उपर जो resistance level है वो $1.64 है तो 121.77 पैसा तो बी शूर यहां पे पको बता देना चाता हूँ हम प्रॉप जो T है वो आपको इंडियन रुपीज में प्रवाइड नहीं करा सकते है वो US DTN डॉलर में ही होगा तो प्लीज गाइस जो मैं कोशिश करा हूँ काफी लोगों के कमेंट आ जाते हैं इंडियन रुपीज में भी प्राइस बताया करो तो मैं जो इंडियन करेंट प्राइस चल रहा है उसके साफ से आप बताने ही कोशिश कर रहा हूँ फिलाल जो अच्छा support अच्छा buy zone हमें देखने को मिलता है हो 100 यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है $1.19 पर अगर उसके नीचे कम जाते हैं $1.10 पर एक और support हमें देखने को मिल रहा है $1.19 एक अच्छा buy zone बनता है वहां से का आपको price jump होते वे नज़र आ जाती है तो एक अच्छा buy zone बनता है फिलाल resistance उसका opposite होता है वहाँ पर sellers बैटे होते हैं वहाँ पर हमें rejection का सामना करना पड़ तो प्राइस जो डाउन जाते वे आपको देखने को मिल सकती है फिलाल यह TA है हमारा proper we are not financial advisor आप हमारे TA को as a informative content के तौर पर ले सकते हैं and अपने TA के साथ मैच करके हमारे से reference ले सकते हैं फिलाल बात कर लेते हैं अब overall market and XRP news के उपर जो सबसे बढ़र XRP की news निकल के आ रही है CFTC Commissioner Clarifies Ethereum is non security commodity तो हमें कुछ टाइम पहले जो recent developments हुई इसमें देखने को मिला था यहाँ पर SEC vs Ripple Lab के जो case attorney Jeremy Hogan उन्हेंने बोला अटेंशन लेकर आयते कि legal status of Ethereum Hogan asked SEC Chair Gary Gensler whether Ethereum was a security while the Commodities and Future Trading Commission Commissioner उन्होंने यहाँ पर statement दी है Ethereum के रिगाड़े उन्हेंने बोला है कि CFTC Commissioner cleared up that Ethereum falls under the jurisdiction of his agency and that it is not a security तो basically यहाँ पर दलील दी जायरती होगल के दवारा उसको यहाँ पर हमें देखने को मिला CFTC जवाब दिया है उसका फिलाल जो एक चीज हमें क्रूशल लेखने को मिला है यहाँ पर लगाता है पूरी कोशिश करें जैसे तैसे करके हम यहाँ पर जो है इस केस को खतम करने कोशिश करें पर यह केस हमें लंबा खिछता हुआ नजर आ रहा है फिलाल अब एक और चीज हमें देखने को मिल रही है यहाँ पर आपर देखने को मिलता है कुछ-कुछ टाइम पर जैबखेलोग जो है वह अपनी होल्डिंग्स मार्केट में डाल दें डिफेंट वालेट्स में ट्रांसफर करते हैं एक्चेंज पर ट्रांसफर करते वह नजर आते हैं लाग काफी इंट्रस्टिंग चीज़े चल रही है सके और सही तरीके से हम सही कदम उठा सके वालमर्ट के दवारे यह सब क्या जाना बहुत बड़ी बात है काफी बड़ी अगर हम ब्रैंड नेम की बात करें वालमर्ट काफी बड़ा ब्रैंड नेम है फिलाल ब्रैंड नेम की बात हो कि Microsoft में आयों ऐसा हो निसकता Microsoft want to use Ethereum blockchain to fight NPCI to launch a new Bitcoin Cashback Reward Card in India, काफी interesting चीज़ा में यह देखने को मिल रही है, उस टाएं पर जहाँ पर जो स्टेटस है क्रिप्टो करन्सी का और डिटल करन्सी का वो क्लियर नहीं है इंडिया में, और अभी हमें एक्सपेक्टेशन्स यह है, दुनिया भर में जो में positive news देखने को मिल रही है, वो इंडिया में भी देखने को मिलें, और इंडियन गवर्मेंट के तवारा में एक regulated framework में क्रिप्टो करन्सी जो मार्केट है, वो मूव करता हुआ नजर आए, नो डाउट उसमें आपको टेक्सेशन का सामना करना पड़ सकते हैं, वो जब प्रॉपर बिल आएगा, आपके साथ हम जो भी डीटेश्स निकल के आएगे, वो वीडियो के तूरू शेयर करते रहेंगे, फिलाल यह चोटी-चोटी development हमें देखने को मिल रहें, interesting चीज हमें देखने को मिल रहें, इंडिया में भी वो काफे interesting है, कहीं नहीं कहीं यहां पे जो लोग हैं, इंडियन citizen हैं, उनको अवेर करवाया जा रहा है, cryptocurrencies के pros and cons दोनों के दुबारा, क्या benefits से क्या नुकसान है सब कुछ यहां भी हमें पता होना जरूरी होता है तो यह दुनिया भर से news निकल के आरती एक सापी का proper आपको TA शेर कर दिया support and resistance level बता दिया है होप सो content और वीडियो आपको अच्छा लगाओ अगर लगाओ तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो शेर कर दो कमेंट करना बिलकुल भी मत भूलना और यह सब कर दिया subscribe नहीं किया गलत बात है subscribe कर दो चैनल को bell icon दबागे notifications को all कर दो ताकि आप कोई भी updates miss out ना कर सकें वीडियो यहां तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अपने और अपने चाने वालों का बहुत ज़्याल रखे खुश रहें मिलते हमारी अगली वीडियो में तब तक ले thank you so much guys watching this video